नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विवेक भारत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी विद विवेक जहां मैं मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारी वीडियो से लेकर आता रहता हम अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजेगा ताकि आपको हमारे लेटेज वीडियो नोटिफिकेशन जलते जल मिल सके हैं आई दोस्तों आज बहुत ही इंपोर्टेंट एक वेबसाइट लेकर आये हैं जितने दोस्तों एक बहुत ही अच्छी वेबसाइट है जो हम लोग सालों से यूज कर रहे हैं उसका नाम है I love PDF यह जो वेबसाइट है दोस्तों आप मैंसे काफी सारे लोग इसको जानते होंगे जो नहीं जानते हैं वो यह वेबसाइट फॉलो कर सकते हैं www.ilovepdf.com आप यहां क् बैस इस सब्सक्राइब से नगे तबर श्रker नेका हैं मालगी जी दोस्तों आपको एक सेक्सल तरने मालें हैं, στο साथुक्त झाहएं बोग मूंत नहीं धीद बैस व leuke जो जाएँगी वेफिन ऑन्Benut कर सकते हैं परको से कर चलश है आप से एकसल सकते हैं चलश से.... सकते हैं PDF अगर आपकी रोटेट हुई है तो आप उसको सही भी कर सकते हैं HTML to PDF unlock कर सकते हैं protect कर सकते हैं यह सभी option है दोस्तों इवन आप sign भी कर सकते हैं या लिखा है sign a document and request signature draw your signature और sign PDF files with a certificate based digital ID दोस्तों यह इतने सारे options हैं आप इनको जो है use कर सकते हैं बहुत ही कमाल की website है even आप यहां पी देखेंगे आप यहां convert PDF में आएंगे आप को option मिलेंगे सारे PDF के tool यहां दे रखें हैं जो भी मैंने भी आपको नीचे बताए माली जी दोस्तों आपको PDF को compress करना है तो आप compress PDF पे यहां क्लिक कर रहे हैं क्लिक करने के बाद यहां आपको select करनी होती है PDF या आप यह रहां पर इस तरीके से यह जो है इसको ऐसे drag करके भी आप यहां पर ला सकते हैं यह ड्रैक कर दिया है हमने और दोस्तों जो है करने के बाद यहां करके देख लीजिए यह हम स्लैक कर लेते हैं अब दोस्तों यह जो option देख रहे हैं extreme compression अगर यह जो compression है आप बहुत जादा low करना चाहते हैं बहुत कम size करना चाहते हैं हाल फराल मैं आपको बता देता हूँ यह जो document है इसका size है 2.36 MB, हम इसको कितना कम कर सकते हैं यह हम आपको बताएंगे, यह अब जो है दोस्तों यहाँ पर recommend compression जो होता है, जिसमें quality खराब नहीं होती है, आपके document की, यह 31 pages इसके अंदर हैं, और compression जो good होगा, less compression आप करेंगे, high quality रहेगी, less compression होगा, तो हम recommended जो यह website हमको recommend करती है, हम उस पर click करेंगे, अब यह इसको compress करेगा, compress करके download करेगा, और आपको अभी पता चल जाएगा, कि यह देखिए दोस्तों, your PDF are now 61% smaller कर दिया गया है, 2.37 MB का जो आपका size था, वो 1 MB से छोटा कर दिया गया है, 961.86 KB की यह आपकी file बना दी गही है, इस तरीकी से आप compress कर सकते हैं, और यह देखिए, यह यहाँ पर download हो रही है, यहाँ से आप इसको आसानी से download कर सकते हैं, तो दोस्तों, इसी तरीके से यह size आपने कम कर लिया, आप यहाँ से merge करना चाते हैं, दो PDF को, तो आप merge पर जाएंगे, again आपको select करना है PDF को, और आप जो है, इन में से जो भी लेना चाते हैं, जिने merge करना चाते हैं, उन्हें आप select कर लिजिए, माल लीजिए, आप यहाँ से इस तरीके से हमने यहाँ पहला select कर लिया है, यह हो गया है select दोस्तों, यहाँ पर, आप add more files, आप add करेंगे, आप जैसे add करेंगे, आप दूसरी file select कर लिजिए, यह select कर लिजिए, दोस्तों, अब यहाँ मर्ज का option आगया है, जैसे आप इसको merge करेंगे, तो यह दोनों file जो है 37 pages की, 37 pages की यह है, 418 pages की यह है, यह आपस में जो है, दोस्तों, merge हो जाएंगी, इसी तरीके से दोस्तों, इसमें जो एक और option है, split करने का, split आप करना चाते हैं, म को यहाँ देखने मिलेगा, माली जी मुझे एक से लेकर, मैं यहाँ 5 pages तक लिःज को जाएगा, इसके बात और और भी अगर add करना चाहते हैं, तो इन parts में आप जैसे, इसको split करेंगे, आप यहां split पर kicks करेंगे, अब एक से लेकर 5 तक औरौश से लेकर के बीच तक की file जो है split होके download होने वाली है और जो है यहां पर download हो जाएगी यह देखी दोस्तों यह download होकर यहां पर आ गई है और इसकी zip file बनाई है zip file इस करण से बनाई है क्योंकि यह जो है दोस्तों एक से ज़्यादा file को एक बार में download कर रही है इसलिए उसको zip कर दिया गया है और आप जैसे ही इसको extract करेंगे तो आपने जो files split की है वो आपको अलग-अलग यहां पर दिखाई दने लगेंगी तो दोस्तों इसको download होने देते हैं हम यहां पर website में और बात कर लेते हैं अगर आप कोई PDF है उसको word का conversion करना चाते है word हो सकता है आप powerpoint convert करना चाते है powerpoint convert हो सकता है इस सभी options दोस्तों आप use कीजिए काफी useful website लगी मुझे मुझे लगा कि आप लोग के लिए इस website से related video बनाना चाहिए क्योंकि जितने भी काम हम PDF selected करते हैं हमें size का issue होता है convert करने का issue होता है lock unlock protect करने का issue होता है even हमें PDF को कभी-कभी जब sign करना होता है तो sign भी करने का issue होता है इन सारी चीजों का जो निजात है जो समस्याओं का समधान है वह एक ही website पर आ जाता है आप इसको वुक्मार कर सकते हैं और even दोस्तों यह website जो है हमेशा बहुत अच्छे result देती है और जितने भी comparisons जो होते हैं और जो भी काम यहां PDF से related regarding की जाते हैं उनको आप जो है आसानी से यहां पर कर सकते हैं तो दोस्तों बहुत अच्छी website है अभी हालफ लाल हमारी जो जिप थी वह यहां पर download हो गये हम इसको जो है open करते हैं यह दिकिया आप यहां पर open हो गई है हम इसको यहींपर extract कर लेता है extract है यह extract हो गई है दोस्तों और यह आप देख सकते हैं यह आपको दिख गया है यह जो दो है इसमें आप pages देख रहे हैं एक से पास तक मैं आपको यह देखा देता हूँ यह जो दोस्तों file थी उस file का यह देखिए यह starting के first page 5 इसके बाद जो हमने 11 से 20 का split किया था वो आप यहां से देख सकते हैं तो देखिए दोस्तों ये page number 11 से शुरू हुआ है और ये जो है page number 20 तक चला है दोस्तों तो आप ये इस तरीके से आप देख सकते हैं इसकी जो main file थी वो भी मैं आपको बता देता हूँ ये इसकी main file थी और ये main file जो है आप देख पा रहा है 31 pages की थी इसमें ही हमने ये दो अलग-अलग pages जो है split करके आपको दिखा दिये हैं तो दोस्तों इस website को आप जदा स्यदा शेर कीजिए आपको ये website ये वीडियो कैसा लगा comment के माते हमसे बता सकते हैं अपने दोस्तों को भी बता सकते हैं इस website का use कैसे किया जाता है इस वीडियो के थिरूप और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो like कर सकते हैं चैनल को subscribe कर सकते हैं और भी videos हम in future लेकर आप लोग लिए आते रहते हैं और लेकर आएंगे भी आप किस फील्ड के और वीडियो चाहते हैं ये हमें comment के माते हमसे बताइए चैनल को subscribe कीजिए मेरा नाम है बिवेक भारत द्वाज थैंक यू